चार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं अपनी यूटूब चैनल टीच सूरज दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं IQ Neo 7 Pro 5G Phone में incoming call पर flash light setting कैसे यान करें जी हाँ दोस्तों अगर आप भी IQ Neo 7 Pro 5G Phone का यूज करते हो तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज़दा अंट्रेस्टिट और यूजफुल होने वाली है गाइज वीडियो में लश्ट तक बने रहेगा हम आपको श्रेटिंग के दोरा बताएंगे कि IQ Neo 7 Pro 5G Phone में incoming call पर flash light setting कैसे यान करें तो गाइज आपको सबसे पहले करना क्या होगा आपको सबसे पहले अपने phone की setting को अन करना होगा गाइज आप अपने phone की setting को अन करना उसके बाद आप थोड़ा इसको लप करोगे आपको यहाँ पर देखिए नीचे मिल जाएगा shortcut accessibility का option guys आप shortcut accessibility वाले option पर क्लिक करना उसके बाद आप थोड़ा school आप करोगे तो आपको देखिए यहाँ पर मिल जाएगा flashlight notification का option आप flashlight notification वाले option को अन कर दीजेगा आपको यहाँ पर दो option मिलेंगे incoming calls और message का guys आप incoming call वाले option को आन कर दीजेगा आपके phone पर कोई भी incoming call जब receive होगी तो आपके जो बैक flashlight on हो जाएगी और आपके phone पर अगर कोई message भी आता है आप उस पर भी notification के जरी यह flashlight on करना चाहते हो तो आप इसे भी on कर दीजेगा जब आपके phone पर कोई incoming call या फिर कोई message जाएगा तो आपकी flashlight on हो जाएगी अगर आप भी IQ Neo 7 Pro 5G phone में incoming call पर flashlight setting on करना चाहते हो तो आप इस प्रकार कर सकते हो I hope guys आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल को subscribe जरूर करें मिलते हैं फिर किसी दिन next topic, next video तब तक के लिए by take here